चलिए मेरे दोस्त, आज शुरू करते हैं Nalin academy शिक्षा मंत्र पे आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। इसमें आज शुरू करने जा रहे हैं पॉलिटिकल से, जिसमें भारतीय राजव्यवस्था से शुरू होगा, जिसमें भारत का राजव्यवस्था क्या था, कैसे शुरुआत हुई, किस तरह से हुआ, तो सारी शुरुआत से शुरू करने जा रहे हैं। ये टॉपिक वाइज रहेगा मेरे दोस्त, याद रखिएगा। और सबसे बड़ी बात है कि टॉपिक वाइज होंगे तो इसमें क्या फ़ायदे होंगे कि आपको जब मन करेगा तब देख सकते हैं, और वो भी वन लाइनर में कि आपको आसानी से आप वो कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है, तो इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि आप आराम से देखते रहेंगे। ये टॉपिक वाइज टॉपिक चलेगा। geography का मैंने टॉपिक वाइज डाल दिया है, history का लगभग सब हो गया है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। तो लगभग सब कुछ हो चुका है, सिर्फ polity और geography और इकोनॉमी का बाकी है, जो कि इकोनॉमी का भी हो जाएगा, लेकिन polity का शुरू करने जा रहा हूँ। geography का वन लाइनर हो गया है, उसे देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद geography का नेक्स्ट होगा, तब तक आपका ये चलेगा polity का वन लाइनर। मॉक टेस्ट आपका लगभग हो चुका है मेरे दोस्त Bihar SSC के लिए, याद रखिएगा। अब जब एग्जाम डेट आएगा तो यूनिक जो है नए नए प्रकाशन का लाने जा रहा हूँ। एक और अपडेट दे दूँ, दृष्टि का सामान्य जीके आपको दो से तीन दिन में वीडियो अपलोड मिलेगा। तो चलिए, इस पर वन लाइनर है, इस पर सिर्फ पढ़ते चलेंगे, जो इम्पोर्टेंट होगा उस पर बात करेंगे, अन्यथा आगे बढ़ते चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन से यहाँ पे देखिए, भारत का संवैधानिक विकास के बारे में आज पढ़ते हैं कि हमारा संविधान कैसे विकास हुआ, हमारा संविधान का कैसे शुरुआत हुई, कहाँ से आरंभ हुआ, हमारा भारत का संवैधानिक व्यवस्था क्या है, ये सारी व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। ये polity के सिस्टम के हिसाब से पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं, वन लाइनर है, ध्यान ध्यान से पढ़िएगा। इसका मॉक टेस्ट भी करवाया जाएगा, याद रखिएगा। history का मॉक टेस्ट अगर नहीं दिए तो history का मॉक टेस्ट दे दीजिएगा, फिजिक्स का नहीं दिए तो फिजिक्स का दे दीजिएगा, आप biology का नहीं दिए तो biology का दे दीजिएगा। सबका सेवन सेट है, याद रखिएगा। geography का history का पाँच सेट हो चुका है, याद रखिएगा। फिजिक्स का फोर सेट हो चुका है, अगर नहीं देखें तो जाकर देख लेंगे मेरे दोस्त। अब polity का ये पहला है, और polity का पहला सेट आपको रिव्यू मतलब ट्रे, एक ट्रेलर के रूप में दे चुका हूँ, जाके देख लीजिएगा। चलिएगा तो शुरू करते हैं। याद रखिएगा ये, ये बुक का जो क्वेश्चन है, आप रिमाइंडर बुक से पढ़ रहे हैं, रिमाइंडर बुक सामान्य ज्ञान बोला जाता है और बहुत ही फेमस है, द एम भी बोला जाता है, याद रखिएगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है मेरे दोस्त। आपको लगता होगा ये, क्योंकि मार्केट में अधिकतर लोगों के पास ये बुक नहीं है। आप क्वेश्चन देख के समझ सकते हैं ये यूनिक टाइप का बुक है, क्वेश्चन एकदम वही है जो एग्जाम में आने वाला हो। तो आप चलिए देखते हैं, हो गई बकवासें, शुरू करते हैं। भारतीय संविधान के ऐतिहासिक विकास का जो है काल का है, ठीक है, काल कब से प्रारंभ माना जाता है? देखिए बहुत अच्छा सवाल है। भारतीय संविधान का ऐतिहासिक विकास पूछ रहा है, का समय पूछ रहा है, का कब आरंभ हुआ, तो सोलह सौ ईस्वी में हुआ था, याद रखिएगा, सोलह सौ ईस्वी में हुआ था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
इसी के नीचे यहाँ पे देखिए रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है क्योंकि ये पारित होना बहुत ही अच्छा था। रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया, तो याद रखिएगा 1773 ईस्वी में, ठीक है। क्योंकि देखिए निगेटिव पॉजिटिव दोनों चलेगा, लेकिन आप किस सेंस में लेते हैं इस क्वेश्चन को आप पे डिपेंड करता है। अब रेगुलेटिंग एक्ट जो है पारित हुआ तो 1773 में, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ से शुरू नहीं होता तो हमारा संविधान का शुरुआत नहीं होता, ये माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा, अगर देखा जाए पूछेगा कि भारतीय संविधान का ऐतिहासिक काल तो 1600 ईस्वी से है ना, नॉर्मल 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी आई, अंग्रेज की शुरुआत हुई, समझिए उस समय से हम लोग दो लड़ना शुरू किए, क्रांति शुरू कर दिए, है ना, तो वही समझिए कि हम लोग के लिए फ़ायदा हुआ। रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया, तो 1773 ईस्वी में, ठीक है, 1773 ईस्वी में। ये इंपॉर्टेंट है रेगुलेटिंग एक्ट, इसलिए बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ। आगे सवाल है, सर्वप्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किस अधिनियम के द्वारा किया गया, तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत, याद रखिएगा। सोचिए अंग्रेज इस समय तो अंग्रेज था ही 1773 में, तो 1773 में जो है उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। क्यों भाई? क्योंकि रेगुलेटिंग एक्ट पारित हो गया था 1773 में। और यही है कि सर्वप्रथम आपसे पूछेगा सर्वप्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान जो है किस अधिनियम द्वारा, तो ये एक तरह से रेगुलेटिंग एक्ट अधिनियम है, याद रखिएगा। तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा जो है उच्चतम न्यायालय की स्थापना हुई थी सर्वप्रथम, याद रखिएगा, वो भी भारत में, ऐसे बोलिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है, तो भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के तहत। ये पूछता है मेरे दोस्त, और इसमें बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा किस अधिनियम द्वारा, कौन सा ऐसा अधिनियम है जिसमें भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का शक्ति प्रदान करता है, मतलब रीट जारी करने का प्रदान करता है, याद रखिएगा। रीट, यहाँ पर रीट ही कर दिया मैं, होता है ना अध्यादेश जारी करने का। तो अध्यादेश जारी करने का मतलब होता है कि भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के अधिनियम के द्वारा किया गया था। क्या? तो भारत के गवर्नर, जो भी भारत के गवर्नर जनरल थे ना, उनको अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान थी 1861 अधिनियम के तहत। भारत परिषद अधिनियम याद रखिएगा, मतलब भारतीय परिषद आगे चलेंगे, भारत के गवर्नर जनरल, फिर आगे गवर्नर जनरल, क्योंकि उसमें गवर्नर जनरल ही चलते थे, ठीक है। तो भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी सीमित, समिति जो होता है, समिति जो चलाने को होता है ना, समिति, ठीक है, समिति जो बोलते हैं समिति, ठीक है, समिति, समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला। तो याद रखिएगा वो है अमेंडमेंट एक्ट सत्रह सौ छियासी, ठीक है, सत्रह सौ छियासी मतलब सत्रह सौ छियासी में, मतलब सेवनटीन एटी सिक्स में, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि सत्रह सौ छियासी में, सत्रह सौ छियासी में मतलब सेवनटीन एटी सिक्स में का अमेंडमेंट में, अमेंडमेंट जो एक्ट था उसमें क्या निर्णय हुआ, तो निर्णय ये लिया गया कि भारत के जो गवर्नर जनरल हैं उनका जो है समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का भी अधिकार मिला है, ठीक है, उनका अस्वीकार करने का भी निर्णय लिया गया है, जरूरी नहीं कि स्वीकार ही करे, ठीक है, अस्वीकार कर सकते हैं। किसके तहत भाई, तो सत्रह सौ छियासी, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए आगे चलते हैं। भारत के किस सेक्रेटरी, ठीक है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बोला जाता है, ठीक है, आप जिस उच्चारण में करिएगा उस उच्चारण में आपको मतलब याद हो जाएगा। तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति किस अधिनियम के अंतर्गत की गई है? तो भारत के किस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति किस अधिनियम के तहत की गई है? तो याद रखिएगा भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन, मतलब 1858 के तहत जो है किया गया है। क्या किया गया है? तो भारत के लिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति की गई है। तो सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, जब आपको लगे कि यहाँ पर कंफ्यूजन है तोड़ दीजिए। तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति किस अधिनियम के अंतर्गत की गई? तो भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के जो है तहत की गई है। इसमें बोरिंग हो रहे हैं मेरे दोस्त, यही क्वेश्चन बनता है और इस क्वेश्चन को नहीं जानते वो अनजान बन जाते हैं, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा। किस अधिनियम के अधीन अप्रत्यक्ष निर्वाचन के सिद्धांत को मान्यता दी गई है? मान्यता दी गई तो याद रखिएगा भारत परिषद अधिनियम 1892 में, ठीक है, 1892 में, ठीक है, मतलब भारत परिषद अधिनियम जो है अठारह सौ बानवे में क्या हुआ है कि अप्रत्यक्ष जो निर्वाचन होते थे के सिद्धांत की मान्यता दी गई है। तो अप्रत्यक्ष अगर पूछते आपसे कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन के सिद्धांत की मान्यता दी गई है किसके तहत, कौन से अधिनियम के तहत, तो 1892 के तहत भारत परिषद अधिनियम, याद रखिएगा भारत परिषद अधिनियम 1892, ठीक है, याद रखिएगा। एक अठारह सौ क्या था बताइएगा।
यहाँ पे देख लीजिए, एक अठारह सौ इकसठ में, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा मेरे दोस्त, अठारह सौ इकसठ में क्या हुआ था, अध्यादेश जारी करने का शक्ति प्रदान थी, ठीक है, किसको, गवर्नर जनरल को। यहाँ पे देखिए अठारह सौ बानवे में, देखिएगा अठारह सौ बानवे में, अठारह सौ बानवे में क्या है कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन के सिद्धांत की मान्यता दी गई है, ठीक है। यहाँ पे भी देख लीजिए, यहाँ पे भी देख लीजिए, अठारह सौ बावन भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ, अठारह सौ अंठावन, सॉरी अंठावन में, ठीक है। इसमें क्या है कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति की गई है, याद रखिएगा, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है। चलिएगा यहाँ पे देखिए द्वैत शासन, द्वैत शासन जो होती है, शासन के प्रांतों में पद्धति का जो है प्रारंभ कब की गई या कब किया गया, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में किया गया। कब किया गया मेरे दोस्त, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, ठीक है। तो द्वैत शासन की अगर बात करेगा, द्वैत शासन के प्रांतों की जो प्रांतों में पद्धति का प्रारंभ की बात करेगा तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी याद रखिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलेंगे। आगे सवाल है कि विधायिक कार्यों को प्रशासनिक कार्यों में पृथक करने की व्यवस्था किस चार्ट एक्ट के द्वारा की गई है, तो याद रखिएगा चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, ठीक है, अठारह सौ तिरपन के तहत। अगर आपसे पूछे कि अठारह सौ तिरपन मतलब 1853 में जो चार्टर एक्ट आया था उसमें क्या बात हुई थी या क्या कारण है कि आने का, है ना, पूछता है, तो याद रखिएगा इसका क्या है कि विधायक जो कार्य होते थे, विधायक कार्यों को प्रशासनिक कार्यों से पृथक करने की व्यवस्था जो है, व्यवस्था जो की गई थी इसी चार्ट एक्ट के तहत की गई थी। तो चार्ट एक्ट अठारह सौ तिरपन का यही कारण है कि विधायक जितने भी कार्य को प्रशासनिक कार्य में पृथक करने की व्यवस्था को करने के लिए ये क्या है, इसके द्वारा की गई थी। किसके द्वारा भाई, तो चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। ठीक है मेरे दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट है, सब देखते चलिएगा, इसलिए मैं शुरू चल रहा हूँ, आप बाद में आप चाहेंगे तो इसे स्पीड करके देख लीजिएगा। देखिए, देखिएगा मेरे दोस्त ज़रूर, क्यों, क्योंकि आपको Bihar SSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा सभी एग्जाम के लिए होता है, आप खुद नॉलेज बने। देखिएगा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को किस अधिनियम के द्वारा समाप्त की गई। देखिए भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, ये तो आपको पता है, क्योंकि सोलह सौ में इसकी शुरुआत कर दिया था, है ना, सोलह सौ में जो सबसे पहले पढ़े। तो याद रखिएगा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन था, उसको कौन सा ऐसा अधिनियम आया जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी को हम लोग समाप्त कर दिए, तो वो है भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठानवे, ठीक है। तो अठारह सौ अंठावन, ठीक है, बोला जाता है अठारह सौ अंठावन, ठीक है, अंठानवे हो जाता है, नाइन्टी एट को बोलते हैं, ठीक है। तो अठारह सौ अंठावन वो लगा दीजिए, 1858, ठीक है, तो 1858 के तहत क्या हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, मिंटो मॉरेल सुधार किस अधिनियम को कहा जाता है? तो मिंटो मॉरेल सुधार, मॉरेल बोला जाता है, मिंटन मिंटो मॉरेल सुधार जो है किस अधिनियम को कहा जाता है? तो याद रखिएगा भारत, भारतीय परिषद अधिनियम 1919 को। भारतीय परिषद अधिनियम 1919 को क्या कहते हैं? तो मिंटो मारोल सुधार कहा जाता है, याद रखिएगा। तो भारतीय परिषद अधिनियम 1919 को क्या कहेंगे? मिंटो मॉरेल सुधार कहेंगे, याद रखिएगा। चलिएगा, यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा सवाल है कि महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री कब नियुक्त की गई, मतलब किया गया? तो याद रखिएगा 1877 ईस्वी में नियुक्त किया गया था। याद रखिएगा 1877 ईस्वी में, याद रखेंगे। ठीक है, 1877 ईस्वी में। तो अगर आपसे पूछे कि महारानी विक्टोरिया को भारत की जो सामग्री, सामग्री कब नियुक्त किया गया, तो याद रखिएगा 1877 ईस्वी में। ठीक है, सामग्री, ठीक है, सामग्री कब नियुक्त किया गया? 1877 में महारानी विक्टोरिया को भारत की। ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ पे चलिएगा, ये फिर से सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए मार्लो मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? तो पृथक निर्वाचन प्रणाली। ठीक है, अब यहाँ कब आया था सुधार अधिनियम, कब आया? तो 1909, याद रखिएगा, ये इसलिए मैं दिखा दे रहा हूँ। ठीक है, तो आपसे पूछेगा कि मॉरल मिंटो सुधार अधिनियम कब आया, तो 1909 में, याद रखिएगा। ठीक है, आप बताइए कि मार्लो मिंटो आया था सुधार, उसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य क्या था कि पृथक निर्वाचन प्रणाली जो होता है था, तो पृथक एक निर्वाचन प्रणाली हो, ठीक है, अलग हो, एक तरह से अलग थलग कर दे, तो पृथक करना, अलग करना, पृथक निर्वाचन प्रणाली हो, ये आया था मॉर्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य था, जो कि 1909 में आया था। ठीक है, याद रखिएगा, है ना, देख लीजिए। ठीक है, मार्लो मिंटो जो है देखिएगा, यहाँ पे देखिए मार्लो मिंटो बिल जो है कब आया, किस पर पारित हुआ, तो 1909 में। मार्लो मिंटो अधिनियम कहाँ कहा जाता है किसे, तो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को। दोनों क्लियर हो गया ना। और क्यों आया था भाई, तो पृथक निर्वाचन प्रणाली, है ना, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, मुसलमानों के लिए एक जो मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचन मंडल जो है प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था, बताइएगा। तो यही मार्लो मिंटो, याद रखिएगा, मार्लो मिंटो सुधार 1919 के तहत यहीं से तो पृथक कर दिया, हिंदू मुस्लिम को अलग करना शुरू कर दिया, याद रखिएगा। तो मुसलमानों के लिए अतिरिक्त एक निर्वाचन मंडल का शुरुआत किया, ठीक है, निर्वाचन मंडल का शुरुआत किया, ठीक है। और निर्वाचन मंडल जो लाया था वो किसके तहत लाया, तो यही तो है मार्लो मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ। अब देखिए ऊपर ही क्वेश्चन आप जस्ट देखिए कि यहाँ पे क्या है, उद्देश्य क्या था इसको पृथक करना, तो हिंदू मुस्लिम को तो अलग करने लगा, तो एक, एक तरह से मुस्लिम के लिए ही निर्वाचन मंडल लाया, लाया कि नहीं, तो ये किसके तहत लाया, उन्नीस सौ नौ के तहत। क्लियर हो गए, अब तो कन्फ्यूजन नहीं होगा। अब मार्लो मिंटो को क्या कहा जाता है, भारतीय परिषद अधिनियम लाया था, मतलब कहा जाता है। ये देखिए अगर आपसे पूछते हैं कि मार्लो मिंटो को क्या कहा जाता है, तो भारतीय परिषद अधिनियम कहा जाता है, ठीक है। मार्लो मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था, पृथक निर्वाचन, जिसमें मुस्लिमों के लिए, मुस्लिमों के लिए अतिरिक्त एक निर्वाचन मंडल आया, जो कि किसके तहत लाया, मार्लो मिंटो सुधार द्वारा। तो क्वेश्चन किसी भी एंगल से घुमाएगा तो आप क्लियर हो जाएगा ना, हम्म, अब तो दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। एक बार रिपीट कर लेता हूँ, है ना। तो देखिए मार्लो मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था, पृथक निर्वाचन। मार्लो मिंटो को एक और नाम से जानते हैं, भारतीय परिषद अधिनियम नाइनटीन, नाइनटीन जीरो नाइन, याद रखिएगा, उन्नीस सौ नौ याद रखिएगा। मार्लो मिंटो का सबसे पहले क्या उद्देश्य था कि मुसलमानों के लिए एक अतिरिक्त जो है निर्वाचन मंडल का आरंभ करना, तो याद रखिएगा, है ना। तो यही सब क्वेश्चन बनेगा और एकदम याद रखिएगा। अब यहाँ से आ जाइए मॉन्ट्यू, मॉन्ट्यू याद रखिएगा, मॉन्ट्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का क्या जो है सार था, तो याद रखिएगा प्रांतों में दोहरा शासन लाना था, याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या था कि देखिए अगर आपसे पूछे कि माउंटन मॉन्ट्यू चेम्सफोर्ड, याद रखिएगा यहाँ पे देखिएगा मॉन्ट्यू चेम्सफोर्ड है, एगो मांटो मार्ल, एगो है मॉन्ट्यू चेम्सफोर्ड। सुधार का क्या सार था, मतलब क्या सार मतलब होता है उद्देश्य, क्या लक्ष्य था, तो लक्ष्य यही था कि प्रांतों में दोहरा शासन लाना, हर प्रांत में दो दो शासन रखेंगे, याद रखिएगा। तो ये किसके तहत था, चेम्सफोर्ड के तहत था, तो याद रखिएगा मॉन्ट्यू चेम्सफोर्ड बोला जाता है, याद रखेंगे। ये सवाल अलग है, वो सवाल अलग था, याद रखिएगा। तो मॉन्टू और मार्लो दोनों अलग थे, याद रखिएगा। मतलब याद करने के लिए आप ऐसे तरीके अपनाते रहेंगे, ठीक है। चलिएगा, किस अधिनियम को मोंटियू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जानते हैं, बताइएगा। तो ये भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को याद रखिएगा, क्लियर। अब यहाँ से देखिए मेरे दोस्त ध्यान से सुनिएगा, एक था उन्नीस सौ नौ, तो नौ को हम लोग क्या कहे थे, जिसे मार्लो मिंटो कहा जाता है, इसे कहा गया था भारतीय परिषद, प लग गया, परी लग गया, तो परिषद ये उन्नीस सौ नौ में आया था, जिसे मार्लो मिंटो कहते हैं। एक है उन्नीस सौ उन्नीस में जिसमें शासन लग गया, शास लग गया, शास ऐसे याद करिएगा, ठीक है। जो शासन लग गया तो वो हो गया आपको मॉन्ट्यू चेम्सफोर्ड। तो शासन मतलब दोहरा शासन, ठीक है, दोहरा, ठीक है, दोहरा, ठीक है, दोहरा शासन, ठीक है, याद रखिएगा। और एक आया परिषद, परिषद में क्या है कि इसमें परिषद अलग करना, अलग करना मतलब निर्वाचन करना, ठीक है, निर्वाचन अलग है ना, अलग।
अलग अलग कर देता है। तो ये परिषद मतलब अलग कर देना, एक अलग परिषद बना देना, एक अलग घर बना देना, तो ऐसे याद कर लीजिएगा। तो अब तो कन्फ्यूजन नहीं होगा मेरे दोस्त, अब तो भूलिएगा नहीं। तो अगर आपसे आ जाए कि मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम को क्या कहते हैं, तो भारत सरकार अधिनियम जो है कहते हैं, भारत शासन अधिनियम कहते हैं, याद रखिएगा, भारत शासन अधिनियम कहते हैं उन्नीस सौ उन्नीस। और ये मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड का क्या था जो है उद्देश्य कहिए, सार कहिए, तो प्रांत में दोहरा शासन लाना। ठीक है, क्लियर हो गए। अब चलिए आते हैं भारत सरकार, भारत शासन हो गया, भारत परिषद हो गया, अब भारत सरकार पे आते हैं। ठीक है, तो अब चलिए भारत में संघीय व्यवस्था के लिए, देखिए यहाँ पे संघीय व्यवस्था, भारत में संघीय व्यवस्था के लिए किस अधिनियम में पहली बार उल्लेख किया गया है संघीय व्यवस्था के लिए, एकदम एक साथ। ठीक है, तो याद रखिएगा वो है भारत सरकार अधिनियम 1935, और यही हम लोग के लिए सबसे अच्छा माना जाता है भारत सरकार अधिनियम 1935, क्योंकि भारत सरकार अधिनियम 1935 समझिए भारत का एक नया उजाला है, समझ जाइए भारत का एक समझिए आधा जो कानून है भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत है, याद रखिएगा। ठीक है, ये बहुत अच्छा था, जो कि क्या कहते हैं भारत में संघीय व्यवस्था। अगर आपसे पूछते हैं कि भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है जो है आप बताइए पहली बार जो उल्लेख किया गया था क्यों किया, क्योंकि भारत में संघीय व्यवस्था के लिए ये नियम बना था कि भारत एक संघ होगा, याद रखिएगा इस तरह का। ठीक है, तो याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए किस अधिनियम के तहत अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था, तो याद रखिएगा यह है भारत सरकार अधिनियम 1935। ठीक है, तो भारत सरकार 1935, ठीक है, भारत सरकार 1935। अगर आपसे पूछे कि किस अधिनियम के तहत अखिल भारतीय महासंघ स्थापित किया गया, देखिए संघीय व्यवस्था भारत सरकार 1935, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित तो भारत सरकार अधिनियम 1935, यही याद रखेंगे। तो भारत सरकार 1935 याद रखिएगा। तो अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का क्या है, तो भारत सरकार अधिनियम 1935, ठीक है, याद रखेंगे। आगे चलेगा, आगे है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित जो है संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी, तो याद रखिएगा गवर्नर जनरल को दी गई थी। याद रखिएगा जो भारत के गवर्नर जनरल होते थे या जो भी गवर्नर जनरल होते थे, तो याद रखिएगा उस समय क्या था कि भारत सरकार अधिनियम जो 1935 आया था, इसके तहत क्या हुआ कि भारत के गवर्नर जनरल जो होते थे उन्हें क्या हुआ कि संघ में जो अवशिष्ट शक्तियाँ होती थी वो दी गई थी, याद रखिएगा। ठीक है मेरे दोस्त, यहाँ पे देखिएगा कि भारत शासन अगर पूछे 1935 के द्वारा, ठीक है, द्वारा स्थापित संघ को अपशिष्ट शक्तियाँ किसे दी गई? गवर्नर जनरल को, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा ये पढ़िएगा कि प्रत्यक्ष निर्वाचन सिद्धांत को मान्यता दी गई। तो प्रत्यक्ष निर्वाचन सिद्धांत को मान्यता दी गई किस अधिनियम के तहत? तो याद रखिएगा भारत सरकार अधिनियम 1919। यहाँ पे याद रखिएगा भारत सरकार यहाँ पे शासन भी दे सकता है, याद रखेंगे, लेकिन है तो भारत सरकार अधिनियम 1919, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो निर्वाचन, प्रत्यक्ष निर्वाचन की अगर बात करेगा तो 1919 याद रखिएगा, ठीक है, याद रखेंगे। आगे सवाल देखिए कि सर्वप्रथम संविधान सभा के गठन का आश्वासन किस प्रस्ताव द्वारा दी गई? तो याद रखिएगा क्रिप्स मिशन के द्वारा, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, देख रहे हैं भारतीय राज्य व्यवस्था, ये पार्ट पेज का पार्ट टू है, पीडीएफ बनाए हैं इसलिए ऐसे दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे आप देख सकते हैं भारत सरकार द्वारा अगस्त प्रस्ताव जो है कब पारित किया गया। तो भारत सरकार द्वारा अगस्त प्रस्ताव की अगर बात करेंगे तो याद रखिएगा अगस्त 8 अगस्त, अगस्त प्रस्ताव मतलब अगस्त में ही हुआ, ये तो आप भी जानते हैं। तो 8 अगस्त 1940 ईस्वी में, ठीक है, वन लाइनर है मेरे दोस्त, और क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई है, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछे कि भारत सरकार द्वारा अगस्त प्रस्ताव कब पारित किया गया, तो 8 अगस्त 1940 में किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे बहुत ही अच्छा सवाल है, क्या है कि राजगोपालाचारी जो थे फार्मूला कब प्रस्तुत किया गया था। मतलब राजगोपालाचारी का जो है एक फार्मूला था जिसे फार्मूला के नाम से जानते हैं कि राजगोपालाचारी फार्मूला कब प्रस्तुत किया गया, तो याद रखिएगा 10 जुलाई 1944 को, मतलब 1944 को, ठीक है, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछे कि भारत सरकार जो है, बताइएगा यहाँ पे भारत सरकार अगस्त प्रस्ताव का पारित किया गया 8 अगस्त 1940 को, और राजगोपालाचारी फार्मूला कब प्रस्तुत किया गया 10 जुलाई 1944 को, ठीक है, क्लियर। ये सब क्वेश्चन आया हुआ है मेरे दोस्त, याद रखेंगे। एसएससी का सीजीएल हो या मेंस हो, उसमें ये क्वेश्चन पूछा था। यहाँ तक कि बीपीएससी का जो क्वेश्चन था उसमें ये था ना कि इसके बारे में बताना था कि राजगोपालाचारी फार्मूला आया क्यों, है ना। तो आप लोग को उतना पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, आप, आपको सिर्फ यह है कि फार्मूला कब प्रस्तुत हुई। अगर Bihar SSC की तैयारी कर रहे हो उनके लिए स्पेशली मैं बता रहा हूँ, याद रखेंगे, ठीक है। आगे है कि अधिशाही परिषद के गठन का प्रस्ताव जो है किस योजना के अंतर्गत दिया गया, तो याद रखिएगा बेवेल योजना के तहत दिया गया है, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछे कि अधिशाही परिषद के गठन, याद रखिएगा, अधिशाही परिषद के गठन का प्रस्ताव किस योजना के अंतर्गत दिया गया? तो बेवली योजना के तहत दिया गया, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। कैबिनेट मिशन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और वीवीआई क्वेश्चन है। जैसे ही कैबिनेट मिशन की बात हो, एक क्वेश्चन तो फिक्स रखिए। तो कैबिनेट मिशन की तीन सदस्य कौन-कौन थे? तो तीन सदस्य की अगर बात करेंगे तो एक सदस्य जो है पैथिक लॉरेंस है, याद रखिएगा। कौन है? पैथिक लॉरेंस। तो कैबिनेट मिशन की तीन सदस्य थे। तीन सदस्य कौन-कौन थे? तो पैथिक लॉरेंस, याद रखिएगा, पहला। स्टेफ स्टेफोर्ड क्रिप्स थे, याद रखिएगा। दूसरा ए वी अलेक्जेंडर थे, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा कैबिनेट मिशन के कितने सदस्य? तीन सदस्य। कौन कौन? तो पैथी लॉरेंस पहला थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स, क्रिप्स नाम ही है इनका, ठीक है, स्टेफोर्ड क्रिप्स, याद रखिएगा, एल वी अलेक्जेंडर। ये जो थे तीन सदस्य थे वो कैबिनेट मिशन का सदस्य थे, याद रखिएगा। एक तरह से बनाने का रूप कहिए, बनाने का जो है लाने का कहिए मिशन का किनका काम था? ये तीन सदस्य का, ठीक है, याद करने का ऐसा तरीका है। तो कैबिनेट मिशन के कितने सदस्य? तीन सदस्य। कौन कौन? पैथिक लॉरेंस, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एल वी अलेक्जेंडर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिए 1909, ठीक है, 1909 के इंडियन काउंसिलिंग एक्ट, 1909 के इंडियन काउंसिलिंग जो एक्ट है में किस बात की व्यवस्था की गई थी? अब इसको आपको बताना है कि 1909 में जो है इंडियन काउंसिलिंग एक्ट आया, ठीक है, ये जो इंडियन काउंसिलिंग एक्ट आया उसमें जो व्यवस्था थी किस बात की थी? तो याद रखिएगा वो थी सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की बात की गई थी, ठीक है। तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की जो है व्यवस्था की गई थी किसके तहत? तो 1909 के इंडियन काउंसिलिंग एक्ट के तहत, याद रखिएगा। तो इंडियन काउंसिलिंग एक्ट 1909 के तहत क्या व्यवस्था की गई? तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी, ठीक है। ये सवाल पूछता है इसलिए मैं स्लोली वन लाइनर में चल रहा हूँ। आगे सवाल बहुत ही अच्छा अभी भी है, बी आर अंबेडकर, ठीक है, और महात्मा गांधी के मध्य जो है पूना पैक्ट एक समझौता हुआ था, आप नाम सुने होंगे, है ना, जो कि इसमें अभी नहीं दिया है। तो याद रखिएगा, तो बी वी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य जो है 1932 में एक हस्ताक्षरित हस्ताक्षरित हुआ जिसे पूना समझौता कहते हैं, पूना पैक्ट में कहते हैं, याद रखिएगा। तो पूना के प्रधान था, याद रखिएगा। तो पूना समझौता में प्रदान की गई थी। तो अगर आपसे पूछे, क्वेश्चन पूछेगा, सबसे पहले तो क्वेश्चन पूछता है कि पूना पैक्ट जो है या पूना समझौता किसके किसके बीच हुई, तो बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी। दूसरा सवाल पूछेगा कि पूना पैक्ट या पूना समझौता एक ही है, कब आई, तो उन्नीस सौ बत्तीस, ठीक है, याद रखिएगा।
1932 में महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच क्या हुआ? तो पूना समझौता हुआ, याद रखिएगा, ठीक है। अब जो ये प्रावधान हुआ था पूना समझौता का, अब किस पे हुआ था ये सवाल बनता है। इतने क्वेश्चन तो बन गए, अब ये सवाल बनता है क्यों भाई इन दोनों के बीच ये हस्ताक्षर हुए? तो हस्ताक्षर क्या हुआ कि हरिजनों के लिए आरक्षण एवं संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र होंगे, याद रखिएगा, इसी पे चर्चा हुई थी। तो बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य जो है 1932 में एक हस्ताक्षर हुआ, जो कि पूना समझौता कहलाया। अब पूना समझौता जो हुआ था महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर में, तो उस पर क्या कारण था, किस बात पे हुई थी हस्ताक्षर? तो हस्ताक्षर यही हुआ था कि हरिजनों के लिए आरक्षण देना एवं संयुक्त जो निर्वाचन क्षेत्र है एक स्पेशल उन लोग का होना। तो याद रखिएगा, तो हरिजनों के लिए आरक्षण और संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र, यही जो है हस्ताक्षर हुआ था, जिसे हम लोग पूना समझौता के नाम से जानते हैं, जो कि 1932 में हुआ था, 1932 में। इसे भूलिएगा मत, हर ढंग से मैंने ये क्वेश्चन करवाया, अगर आए तो आप पिक आउट करिएगा। चलेगा आगे है, भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में, भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना किस नाम से जाना जाता है? मतलब भारत सरकार जो भारत के लोगों के लिए, भारत सरकार कहिए कि हमारा जो भारत सरकार जो बना, एक शासन जब हुआ हमारे भारत का खुद का, तो उस समय उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कौन सी ऐसी योजना आई थी जिसमें हमारा एकदम कहिए कि भारत का हो गया, स्पेशली कि भारत के लोग ही शासन करेंगे, तो वो था माउंटबेटन योजना के तहत, याद रखिएगा। तो ये जो है सौंपने का जो है सौंपा गया कि हम लोग को सत्ता सौंप दिया गया तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो किस योजना के तहत? तो माउंटबेटन योजना। तो याद रखिएगा माउंटबेटन योजना कब आई? तो 1947 में आया, याद रखिएगा। इसके तहत ही सत्ता सौंपने की जो है भारत को अपना एक तरह से आज़ादी मिल गई, हमारा शासन हो गया इस तरह का, ठीक है, भारत स्वतंत्र हो गया, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे कौन सी योजना के तहत, तो याद रखिएगा वो है माउंटबेटन योजना के तहत, समझ गए होंगे, ठीक है। आगे चलेंगे, भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी, ये पूछता है। लेबर पार्टी की सरकार थी, याद रखिएगा। जो हमारे भारत में आज़ादी हो रही थी, ठीक है, हमारे भारत जो है आज़ाद हो रहा था, जब आज़ाद हो रहा था तो एक योजना के तहत हुआ, मतलब सत्ता सौंपा गया, कौन सा? तो माउंटबेटन योजना, जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है। अब जब आज़ाद हो रहा था हमारा भारत, तो उस समय इंग्लैंड का जो है जो है कहिए कि कौन सी पार्टी जो है सरकार में थी, कौन सी पार्टी जीती थी इंग्लैंड में, तो वो लेबर एक पार्टी थी, वो जीती थी, याद रखिएगा इंग्लैंड में। तो उसी के तहत पूछता है कि लेबर पार्टी जो है जो उभर कर इंग्लैंड का जो सरकार है कब उभर के आया, तो याद रखिएगा वो जब हमारा भारत आज़ाद हो रहा था उस समय ये लेबर पार्टी इंग्लैंड का जो है सरकार थी। ठीक है, ऐसे घुमाए चाहे वैसे क्वेश्चन, अब दिक्कत नहीं होगी ना मेरे दोस्त, याद रखिएगा। आगे है कि किस अधिनियम, किस अधिनियम के केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया गया था, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत किया गया था, याद रखिएगा। तो द्वैत शासन जो है प्रणाली, याद रखिएगा, द्वैत शासन मतलब द्वैत शासन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब मान लीजिए केंद्र सरकार है तो राज्य सरकार में भी होना चाहिए, खाली केंद्र सरकार तो नहीं कर सकता, है ना। तो इस तरह का पॉइंट ऑफ व्यू था। तो याद रखिएगा हमारे अगर भारत में पूछे कि द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया गया तो भारत सरकार 1935 के तहत स्थापित किया गया, याद रखिएगा। तो केंद्र में, याद रखिएगा, केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली स्थापित किया गया तो किसके तहत, तो भारत सरकार 1935 के तहत। वीवीआई क्वेश्चन है, समझ गए मेरे दोस्त। कहने का मतलब यही था कि द्वैत शासन हमारे भारत में है, याद रखिएगा। और अधिनियम अगर पूछे कि क्यों भाई द्वैत शासन किस अधिनियम के तहत आया, तो भारत सरकार 1935 के तहत। ठीक है, अब से नहीं भूलिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए सुन लीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में आपका संविधान सभा शुरू होगा, क्योंकि टॉपिक वाइज चल रहा है मेरे दोस्त, कभी भी देख सकते हैं जो भी एग्जाम देंगे। ठीक है, ठीक है, मतलब टॉपिक वाइज है, ठीक है, वाइज है, ठीक है, टॉपिक वाइज है। और ये polity चल रहा है, आपको पता है ना, पीओएस चल रहा है, ठीक है, याद रखिएगा। चलेंगे, आप देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में आने वाला है आपको, आपके लिए बहुत ही आएगा। देखिए बहुत सारा है क्वेश्चन, है ना, तो आप पे सब्सक्राइब और लाइक करेंगे, सपोर्ट करेंगे मेरे दोस्त, याद रखिएगा। ये देखिए सारा क्वेश्चन आपके लिए है। चलिए मेरे दोस्त चलते हैं, और ये जल्द आ रहा है आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो लाइक और सब्सक्राइब करके सपोर्ट करेंगे। चलिए बाय बाय, टाटा मेरे दोस्त, जय हिंद, जय भारत। शुरू करते हैं संविधान सभा। संविधान सभा का वन लाइनर चल रहा है, ठीक है, और ये सब जो है टॉपिक बाय टॉपिक चल रहा है। पार्ट वन पार्ट टू करके आपको थंबनेल में लगा दिया जाएगा, आप देख लीजिए। और जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अब लिस्ट भी इसका बना हुआ है, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, तो तैयारी शुरू करके, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं, और सिर्फ क्योंकि संविधान का हमको निर्माण करना है, संविधान सभा के बारे में जानना है, तो चलिए पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्त। तो चलिए थोड़ी जूम कर दिया। तो चलिए पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, भारतीय संविधान जो है, भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। भारतीय संविधान जो है भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा, किसके द्वारा यह कथन जो है व्यक्त किया गया था या कि, किसका विचार है ये बताइएगा। तो याद रखिएगा भारतीय संविधान जो है भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा या किनका कहना है, तो यह है महात्मा गांधी का कहना है, याद रखिएगा। तो महात्मा गांधी क्या कहे कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे है कि किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से मांग, किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए, तो याद रखिएगा मोतीलाल नेहरू द्वारा की गई थी, याद रखिएगा। तो मोतीलाल नेहरू द्वारा भी भी क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। मोतीलाल नेहरू द्वारा क्या हुआ कि एक मांग की गई, किससे, तो ब्रिटिश सरकार से। क्या मांग की गई कि एक भारतीय संविधान का निर्माण के लिए हम एक संविधान सभा का गठन किया जाए। तो संविधान सभा का गठन की अगर बात कहें कि कौन मांगे ब्रिटिश सरकार से प्रस्ताव दिए, तो कौन किए, तो मोतीलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू मत लगा दीजिएगा, नेहरू जी हैं तो मोतीलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू जी का पिताजी का भूमिका था, याद रखिएगा, संविधान सभा का गठन करने का, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था, तो याद रखिएगा वो है प्रतिपादन जो किया गया था वो एम एन राय द्वारा किया गया था। तो किसके द्वारा, तो एम एम एन, सॉरी यहाँ पे देखिए बढ़िया से लिख देता हूँ, एम एन राय, ठीक है, राय द्वारा, याद रखिएगा। ठीक है, तो याद रख सकते हैं, अगर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बीबीआई क्वेश्चन है मेरे दोस्त, याद रखिएगा, स्टार लगा लीजिए। क्या है कि भारतीय सभा के विचार जो होते हैं, विचार का औपचारिक रूप से एकदम फॉर्मल रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया, तो एम एन राय द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे सवाल है कि संविधान सभा, संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया था? मूर्त रूप से अगर प्रदान किया था तो वो जवाहरलाल नेहरू किए थे। मांग कौन किए, तो मोतीलाल नेहरू, संविधान सभा का गठन के लिए। ठीक है, मोतीलाल नेहरू। और अगर आपसे पूछे संविधान सभा का मूर्त रूप प्रदान कौन किया, तो जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, याद रखेंगे। आगे है कि कांग्रेस ने किस वर्ष संविधान जो है संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्तावित जो है प्रस्ताव पारित किया था, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। तो आपसे पूछेगा कि कांग्रेस जो पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी जो थी 1936 में संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्तावित जो है प्रस्ताव कहिए या प्रस्तावित पारित किया था। तो कहिएगा प्रस्ताव पारित कब किया गया था? 1936 में। कौन किया था? तो कांग्रेस ने किया था। कहाँ किया था? संविधान के निर्माण के लिए मांग किया था, याद रखिएगा। ये पूछता पूछता है, ये ध्यान रखेंगे। देखिएगा किस व्यक्ति ने 1938 में, देखिए 1938 में याद रखिएगा, वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा का गठन की मांग की, तो जवाहरलाल नेहरू के आधार पर, मतलब सॉरी जवाहरलाल नेहरू ने, याद रखिएगा। देखिएगा किस योजना के तहत वर्ष 1942 में यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगा या करेगी, तो क्रिप्स मिशन योजना के तहत, याद रखिएगा। तो क्रिप्स मिशन योजना कब आया? 1942 में। मैंने ये सवाल आपसे सोचा कि पूछूं तो लीजिए आपके सामने आ गया, तो उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। तो अगर आपसे पूछे कि क्रिप्स मिशन कब आया भारत, तो याद रखिएगा 1942 में आया था, याद रखिएगा। तो 1942 में क्रिप्स मिशन जो है आया, याद रखिएगा। तो इसके तहत क्या हुआ कि यह स्वीकार किया गया, क्रिप्स मिशन के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्ध उपरांत संविधान का निर्माण करेगी। युद्ध उपरांत, ठीक है, जो होगा निर्माण करेगा क्रिप्स मिशन के तहत, ठीक है। आगे सवाल, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो याद रखिएगा बाल गंगाधर तिलक द्वारा की गई। याद रखिएगा ये सबसे जबरदस्त है। अठारह सौ पंचानवे मतलब 1895 में क्या हुआ कि बाल गंगाधर तिलक जो थे, तिलक के द्वारा क्या हुआ कि संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम की गई थी। तो बाल गंगाधर द्वारा ही सर्वप्रथम, अगर आपसे पूछे कि संविधान सभा का गठन की मांग सर्वप्रथम कौन किया अठारह सौ पंचानवे में, तो याद रखिएगा वो है बाल गंगाधर तिलक द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि भारत के संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो याद रखिएगा कैबिनेट मिशन प्लान, याद रखिएगा 1946। तो याद रखिएगा क्रिप्स मिशन 1942 आया था, ठीक है, कैबिनेट मिशन 1946, यही क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। तो कैबिनेट, ये क्रिप्स मिशन है, याद रखिएगा, ठीक है, क्रिप्स।
ठीक है, क्रिप्स मिशन। और ये कैबिनेट मिशन, तो कैबिनेट मिशन छियालीस में आया था और क्रिप्स मिशन 1942 में आया था, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे क्या था कि भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था, तो 1946 जो प्लान आया था कैबिनेट मिशन का, उसी के तहत ये हुआ था कि भारत की संविधान सभा गठित होगी, याद रखिएगा। ठीक है, आगे देखिए, वर्ष 1936 में, वर्ष 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन के मांग कहाँ पर जो है हुआ था या कौन से कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, तो लखनऊ अधिवेशन में हुआ था, याद रखिएगा, जो कि यूपी में पड़ता है, आपको पता है। तो याद रखिएगा, तो लखनऊ अधिवेशन में ये जो है मांग की गई थी, क्या की गई थी भाई, तो संविधान सभा के गठन की मांग जो है की गई थी, याद रखिएगा, लखनऊ अधिवेशन में। कब, तो वर्ष 1936 में, याद रखिएगा, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो अधिवेशन हुआ था उसमें। ठीक है, क्लियर हो गए। तो भारतीय सभा की गठन की मांग कहाँ, तो लखनऊ अधिवेशन में, याद रखिएगा। आगे सवाल है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे, बताइएगा। तो 389 होते हैं, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे कि कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे, तो 389 थे, याद रखिएगा। ठीक है, कितने, तो 389 सदस्य थे, याद रखिएगा। तीन सौ नवासी सदस्य थे, याद रखिएगा। ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है आपको बहुत बार बनता है और भी भी क्वेश्चन पड़ता है। यहाँ पे देखिएगा, ये जरूर ध्यान रखिएगा। देखिएगा अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किसके द्वारा जो है ये पूछता है कि गठन, संविधान सभा का गठन की मांग सर्वप्रथम की थी। तो सर्वप्रथम मांग करने की अगर जैसे ही बात होगी, बाल गंगाधर तिलक को लगाइएगा अठारह सौ पंचानवे में, याद रखिएगा। ठीक है, उसके बाद ही समझिए कि मोतीलाल नेहरू की बात होगी। चलिएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है कि संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे बानवे सदस्य का निर्वाचन होना था। इसमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधित्व निर्वाचित होकर आए, तो याद रखिएगा 208 सदस्य जो हैं निर्वाचित हो गए थे। याद रखिएगा 208 सदस्य जो हैं निर्वाचित हो गए थे, मतलब जीत गए थे। ठीक है, थोड़ा सा इसे जूम कर देता हूँ। ठीक है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। आगे सवाल देखिए कि पूर्ण पुनर्गठन कहिए या पूर्णगठन कहिए या पुनर्गठन के पश्चात, याद रखिएगा वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में, सैंतालीस ईस्वी में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई, तो याद रखिएगा दो सौ निन्यानवे रह गया। कितना रह गया मेरे दोस्त, दो सौ निन्यानवे रह गया, याद रखिएगा। ठीक है, पुनर्गठित संविधान सभा में देसी रियासत जो होते थे के लिए कितने प्रतिनिधित्व थे? तो सत्तर प्रतिनिधित्व थे, ठीक है, याद रखिएगा। पूर्ण गठन के पश्चात देखे थे उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? दो सौ निन्यानवे। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा चेंज है कि पूर्ण गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए जो कितने प्रतिनिधित्व थे? दो सौ उनतीस थे। कितने? तो टू टू नाइन थे, याद रखिएगा, ठीक है, ये पूछता है इसलिए याद रखेंगे। आगे सवाल है कि संविधान सभा के सदस्यों को किसने अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? बताइएगा। तो प्रांतों के विधानसभा ने अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था, याद रखिएगा। प्रांतों के विधानसभा ने, याद रखिएगा, ठीक है, पूछता है। आगे सवाल है कि संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? तो संयुक्त प्रांत का जो है प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था, याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल है कि किस क्षेत्र में बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था? तो याद रखिएगा वो है पश्चिम बंगाल में, याद रखिएगा, मतलब डब्ल्यू बी में, पश्चिम बंगाल में ये हुए थे। क्या हुए थे भाई? तो पश्चिम बंगाल में जो है से बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था, याद रखिएगा। संविधान सभा के निर्वाचन में हुए थे, याद रखिएगा, पश्चिम बंगाल से, ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल देखिएगा, संविधान सभा का चुनाव किस आधार पर हुआ था? तो वर्गीय, वर्गीय मत अधिकार के कारण हुआ था, याद रखिएगा। तो वर्गीय मत मताधिकार ऐसे बोलते हैं, तो याद रखिएगा वर्गीय मताधिकार के आधार पर हुआ था, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो याद रखिएगा संविधान सभा ने बनाया, याद रखिएगा। आपसे पूछेगा भारतीय संविधान को किसने बनाया? भारतीय संविधान सभा ने बनाया था, याद रखिएगा। आगे सवाल है संविधान सभा के लिए चुनाव जो है कब संपन्न हुई? तो उन्नीस सौ छियालीस में, याद रखिएगा। उन्नीस सौ छियालीस में क्या आया था? कैबिनेट मिशन आया था, याद रखिएगा, ठीक है। आगे सवाल है कि संविधान सभा के प्रथम बैठक कब की गई? तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ये पूछता है कि नौ दिसंबर, याद रखिएगा, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को क्या किया गया? तो याद रखिएगा संविधान सभा का प्रथम बैठक की गई, ठीक है। तो प्रथम बैठक की बात होगी तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस याद रखिएगा। और याद रखिएगा संविधान सभा का चुनाव कब संपन्न हुआ? उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। बैठक भी उन्नीस सौ छियालीस में हुआ, लेकिन नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन आया था, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? तो दिल्ली में हुआ था। तो याद रखिएगा प्रथम, प्रथम अधिवेशन संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? तो दिल्ली, कब हुआ? तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ, ठीक है, नौ दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स में हुआ। और कहाँ हुआ? तो दिल्ली में हुआ, याद रखिएगा, ठीक है, दिल्ली में हुआ, ठीक है। ये सवाल पूछता है इसलिए मैंने बता दिया। आगे सवाल है कि संविधान सभा का उद्घाटन जो हुआ था अधिवेशन संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो याद रखिएगा सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। ये पूछता है कि देखिए संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन का हुआ दिल्ली में, कब हुआ? तो नौ नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। इसकी अध्यक्षता कौन किए? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने किए थे, याद रखिएगा। अब इसमें सवाल दो बनते हैं। एक सवाल बनता है कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। अस्थायी सदस्य कौन थे? तो याद रखिएगा सच्चिदानंद सिन्हा थे, याद रखिएगा। तो इसमें सवाल पूछता है कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन है? तो याद रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन सा संविधान सभा का बैठक हुआ था उसमें। और संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष अगर पूछते तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, याद रखिएगा, जो कि आपको दिल्ली में जो हुआ था उन्नीस सौ छियालीस में उस समय थे, ठीक है। ऐसे याद करने का अपना अपना तरीका है। तो अस्थायी सच्चिदानंद सिन्हा, अस्थायी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ओके। अब यहाँ पे चलिए, यहाँ पे है कि संविधान सभा की प्रमुख समितियां और उनके अध्यक्ष कौन थे, बताइएगा मेरा दोस्त। तो संविधान सभा की प्रमुख समितियां हैं और उनके अध्यक्ष हैं, इसमें क्लियर करना है। तो चलिए देखिएगा समिति कौन कौन बनाए थे, ये भी भी आई क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो जैसे समिति एक तरफ, अध्यक्ष एक तरफ, ठीक है। तो नियम समिति की अगर बात करें तो हम लोग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को याद करेंगे, ठीक है। तो नियम नियम समिति कौन बनाया? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बनाए। और भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बनवाए भाई, क्या बनवाए? तो देखिए नियम समिति तो बनाए ही, संचालन समिति भी बनाए हैं। तो याद रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नियम समिति भी और संचालन समिति, ये दोनों समिति जो है किनका बनाया हुआ है? तो याद रखिएगा ये है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। तो नियम नियम होगा तभी तो संचालन किया जाएगा, है ना, याद करने का अपना तरीका है। तो नियम करेंगे कौन भाई? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तभी तो संचालन करेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ओके क्लियर, ऐसे याद करने का अपना तरीका है। और ये देखिए पराम परामर्शदात्री समिति, परामर्श याद रखिएगा, परामर्शदात्री समिति के गठन करने वाले कोई और नहीं, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। नाम के अनुसार वल्लभ भाई पटेल हैं और नाम भी उनका समिति का क्या है? परामर्शदात्री। तो परामर्शदात्री के कौन है भाई? सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं। ये समिति पूछता है, याद रखिएगा। तो परामर्शदात्री समिति का कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। प्रांतीय समिति का जो है कौन है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल है। तो ये दोनों जो है आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल का ही बनाया हुआ समिति है। तो परामर्शदात्री समिति वीवीआई क्वेश्चन है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, वो भी बीपीएससी पूछा है, याद रखिएगा। तो परामर्शदात्री समिति जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं और प्रांतीय समिति याद रखिएगा कौन है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये पूछ चुका है आपको सीजीएल में, Bihar SSC में, कि प्रांतीय समिति का अध्यक्ष कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और ये बीपीएससी पूछा है तो हो सकता है ये पूछ देगा, तो याद रखिएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। तो दोनों का है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नियम समिति और संचालन समिति, और परामर्शदात्री और प्रांतीय समिति, ये दोनों सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। आप चलते हैं अब यहाँ पे देखिए केंद्रीय अधिकार समिति ये कौन लाया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जैसे ही नाम है केंद्र, केंद्र को चलाने वाला कौन थे? पीएम कौन थे? तो प्रधानमंत्री। तो याद रखिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो लाएंगे कौन? केंद्रीय अधिकार समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और चलते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए केंद्र है फिर केंद्रीय है, तो केंद्रीय केंद्रीय, तो याद रखिए केंद्रीय अधिकार पंडित जवाहरलाल नेहरू, और एक और है केंद्रीय संविधान समिति एवं राज्य समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ये दोनों अगर आ जाए, जहाँ केंद्रीय आ जाए, आधिकारिक समिति आ जाए या संविधान समिति आ जाए या राष्ट्र समिति आ जाए, तो अपना किन्हें याद करिएगा? पंडित जवाहरलाल नेहरू को याद कर लीजिएगा, ठीक है, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए पूछता है। आगे सवाल है प्रारूप समिति, ये बहुत बार पूछता है मेरा दोस्त। तो प्रारूप समिति की बात होगी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को याद करेंगे। जैसे ही प्रारूप की हो, रूप की बात हो तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की याद करेंगे। तो प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को याद करेंगे, याद रखिएगा। अब सवाल बनता है झंडा समिति, ये Bihar SSC में ये दोनों क्वेश्चन पूछा था, जिसमें आपको तो प्रारूप समिति को तो याद हो गया होगा, बहुत लोग याद किए होंगे। तो प्रारूप समिति जो है आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, लेकिन झंडा समिति का जो है ना ये जेबी कृपलानी है। ये पूछा हुआ एसएससी का सीजीएल का है, मेंस का है, याद रखिएगा। तो झारखंड समिति की अगर बात करें तो जेपी कृपलानी जी है, याद रखिएगा। कौन है? जेपी कृपलानी जी। झंडा समिति का अगर पूछते तो क्या बताएगा? जेपी कृपलानी जी को याद करिएगा। जेपी कृपलानी जी झंडा समिति तो किए थे, लेकिन एक मौलिक अधिकार उपसभापति भी, मतलब सॉरी उपसमिति, यहाँ पे देखिएगा मेरे दोस्त उप समिति है, उपसभापति आदत हो गया है ना, मुंह पे चढ़ गया है इसलिए। तो झंडा समिति की बात हो या मौलिक अधिकार उप समिति की बात हो तो जेपी कृपलानी को याद करेंगे। तो जेपी कृपलानी जी दो समिति बनाए, जिसमें फेमस क्या है? झंडा समिति और मौलिक अधिकार उप समिति जो है जेपी कृपलानी के नाम आता है, याद रखिएगा। अल्पसंख्यक उप समिति की बात करें तो अल्पसंख्यक उप समिति की बात करें तो एच सी मुखर्जी का नाम आता है, एच सी मुखर्जी का नाम आता है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा मेरे दोस्त। तो अगर अल्पसंख्यक उप समिति की बात हो तो एच सी मुखर्जी को याद रखिएगा, ठीक है। तो इस इसके बारे में इस बात रिपीट कर लेता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। नियम समिति और संचाल समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। परामर्शदात्री और प्रांतीय समिति, प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। केंद्रीय अधिकार समिति, केंद्रीय संविधान समिति या राज्य समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू, याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बस इतना याद रखिए। झंडा समिति जेपी कृपलानी, मौलिक अधिकार उप समिति जेपी कृपलानी, अल्पसंख्यक उप समिति एच सी मुखर्जी, याद हो गया? अगर नहीं हुआ तो फिर से सुन लीजिएगा, याद हो जाएगा मेरे दोस्त। चलिएगा आगे चलते हैं।
आगे सवाल है कि संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो वी एन राव को किया गया था, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया, तो वी एन राव को नियुक्त किया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, आगे चलेंगे। पूछता है कि जो संविधान सभा था भारत का, वो बताइएगा उसमें संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया, तो वी एन राव को किया गया था, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि संविधान सभा के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समिति नियुक्त की थी? तो तेरह समिति नियुक्त की थी, याद रखिएगा। ठीक है, तेरह समिति नियुक्त हुआ था, याद रखिएगा। चलिएगा यहाँ पे देखिएगा, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? वी एन राव को। ठीक है, अगर आपसे पूछे कि संविधान सभा, ठीक है, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया, तो वी एन राव को। ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे। आगे सवाल पूछता है कि संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समिति नियुक्त की थी? तो याद रखिएगा तेरहवीं समिति नियुक्त की थी, याद रखिएगा तेरह समिति जो है नियुक्त किया गया था। ठीक है, याद रखेंगे। देखिएगा संविधान सभा का प्रारूप समिति की नियुक्ति, ठीक है, कब हुई थी? तो याद रखिएगा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई थी। ठीक है, प्रारूप समिति की अगर आप आपसे पूछे कि नियुक्ति कब हुई थी, तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। अब यहाँ देखिए प्रारूप समिति की जो है लाने वाले कौन थे समिति को, तो याद रखिएगा बी आर अंबेडकर, यही पूछा था। और कब आया था याद रखिएगा, तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, नियुक्त की कब की गई, तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। ठीक है, देख लीजिए ये क्वेश्चन पूछता है इसलिए ध्यान रखेंगे। आगे सवाल है, आगे सवाल देखिए कि भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है? लीजिए ये भी दोबारा क्वेश्चन आ गया, बी आर अंबेडकर, है ना, ये पूछता है, वी वी आई क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे है कि संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो याद रखिएगा सात है। तो अगर आपसे पूछे प्रारूप समिति की संख्या, अगर सदस्यों की संख्या सात है, कब आया था? तो उनतीस अगस्त, याद रखिएगा उनतीस अगस्त याद रखिएगा उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था, नियुक्त हुआ था, याद रखिएगा। कौन अध्यक्ष थे? तो बी आर अंबेडकर थे, याद रखिएगा। ठीक है, याद रखिएगा। देखिएगा संविधान सभा की एक प्रारूप समिति के समक्ष समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने दिया? तो जवाहरलाल नेहरू ने दिया, याद रखिएगा जवाहरलाल नेहरू दिए थे, याद रखिएगा प्रस्तावना का प्रस्ताव, याद रखेंगे। आगे सवाल देखिए, संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए हैं? तो याद रखिएगा सहमति और समायोजन के दम पर लिया गया है। संविधान सभा के सभी जो निर्णय हुए थे, जितने भी निर्णय लिए गए हैं, संविधान सभा जो बना है उसमें मेन कारण था सहमति और समायोजन, याद रखेंगे सहमति और समायोजन।
ये है तभी है, ठीक है, याद रखेंगे। आगे सवाल मेरे है दोस्त कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया, तो याद रखिएगा जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्ताव किया है, याद रखेंगे। तो उस उद्देश्य प्रस्ताव की अगर बात हो, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव की बात हो तो याद रखिएगा जवाहरलाल नेहरू को बात करेंगे, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू को। इस वीवीआई क्वेश्चन है मेरे दोस्त, याद रखिएगा, ठीक है, वीवीआई क्वेश्चन है, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि संविधान सभा की याद रखिएगा संघीय शक्ति जो है समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो देखिएगा उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू, संघीय शक्ति समिति जवाहरलाल नेहरू। तो याद रखिएगा संघीय समिति जैसे ही आएगा जवाहरलाल नेहरू को लगा दीजिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू, याद रखिएगा, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, मोतीलाल नेहरू नहीं, पंडित जवाहरलाल नेहरू संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष, ठीक है। आगे चलेंगे, चलिएगा मेरे दोस्त आगे देखिएगा। आगे सवाल है कि भारत को, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव जो है कब संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था, तो वो था बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, बाईस जनवरी नाइनटीन, याद रखिएगा नाइनटीन फोर्टी सेवन में, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव कब संविधान सभा द्वारा पारित किया गया, तो बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, याद रखिएगा। अब आ जाइए यहाँ पे कि संविधान जो निर्मातृ सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो याद रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। झंडा समिति के अध्यक्ष अगर पूछे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, लेकिन झंडा समिति लाया कौन था, ये देखिए यहाँ पे झंडा समिति की अगर बात हो तो देखिए यहाँ पे देखिए जेपी कृपलानी है, झंडा समिति जेपी कृपलानी, देखिए और यहाँ पे क्या दिया हुआ है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, देखिएगा मेरे दोस्त, देखिए है ना। तो याद रखिएगा निर्मात्री सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, याद रखिएगा, ठीक है मेरे दोस्त, याद ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे, आगे है कि राष्ट्रीय झंडा की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में कब ग्रहण किया गया, तो याद रखिएगा जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में ग्रहण किया गया। जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या किया गया, ग्रहण किया गया था, याद रखिएगा राष्ट्रीय झंडा का अभिकल्पना में, याद रखिएगा भारत की संविधान सभा में ग्रहण किया गया था, याद रखिएगा जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, याद रखेंगे। यहाँ पे देखिएगा संविधान, याद रखिएगा यहाँ पे ध्यान रखिएगा भारत की संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय झंडा के डिजाइन को कब स्वीकार किया गया, तो याद रखिएगा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। बाईस जुलाई पूछता है, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया गया, तो झंडा को जो है क्या किया गया, डिजाइन को स्वीकार किया गया, ठीक है।
यहाँ पे देखिए, भारतीय संविधान को आंशिक रूप से कब लागू किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आंशिक रूप से एकदम लागू करने का बात हुई कि अब हम संविधान सभा को जो है भारतीय संविधान को लागू करना चाहते हैं, तो 26 नवंबर को याद रखिएगा, नवंबर उन्नीस सौ उनचास को याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा, अब यहाँ पे देखिएगा कि संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया? तो याद रखिएगा दो सौ चौरासी लोग ने हस्ताक्षर किया था, याद रखिएगा दो सौ चौरासी लोग हस्ताक्षर किए थे, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे सवाल है संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? बताइएगा। जब संविधान अंतिम रूप से पारित हो गया था उस समय, तो याद रखिएगा उस समय तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और आठ अनुसूचियां थी, याद रखिएगा। अब तो अनुसूचियां बढ़ गई है, अब बताइएगा कितनी बढ़ गई ये बताएंगे, ठीक है, क्योंकि ये सब पढ़ा चुका हूँ मेरे दोस्त मॉक टेस्ट में। संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितने समय लगा था संविधान का निर्माण में? तो याद रखिए दो वर्ष तो लगे थे, ग्यारह माह अठारह दिन लग गए थे, याद रखिएगा। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ये रेलवे हो या आपका या एसएससी हो या Bihar SSC का दो हज़ार जो है दो हज़ार तीन का है लगता है पूछा हुआ, ये क्वेश्चन याद नहीं आ रहा, दो हज़ार था याद है लेकिन कब है याद नहीं है, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ये बताइएगा क्या है, चलिए फटाफट बताइए। तो निर्माण कितने वर्ष में हुआ था? तो दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लग गए थे, याद रखिएगा मेरे दोस्त। देखिएगा मेरे दोस्त, यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा लेकिन क्लियर हो जाएगा। क्या होगा कि संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो याद रखिएगा चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को आखिरी बार मिल गई थी, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, लेकिन लागू नहीं हुआ था, एक तरह से संसद के रूप में ये उभर के नहीं आया, ठीक है। कब आया? तो यही दो दिन बाद छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को क्या हुआ कि संविधान सभा का अंतरकालीन, ठीक है, संसद के रूप में अभिभाव हुआ, मतलब अभिभाव मतलब पूर्णतः सामने आ गया, पूरे इंडिया कहिए पूरे भारत में समझिए हल्ला हो गया कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को क्या हुआ, संविधान सभा का संसद के रूप में उभर के आया, सामने आया, ठीक है। उसी समय से हम लोग गणतंत्र के मनाने लगे, ठीक है। देखिएगा बहुत ही अच्छा सवाल है और स्टार लगा दीजिए। भारत के लिए, याद रखिएगा, भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? तो याद रखिएगा स्वराज पार्टी, याद रखिएगा स्वराज पार्टी ने किया था उन्नीस सौ चौंतीस में, याद रखिएगा। तो पूछेगा आपसे कि स्वराज पार्टी जो है का विचार आया था उन्नीस सौ चौंतीस में, क्या आया था कि संविधान सभा का जो है विचार आया था सर्वप्रथम, ठीक है, याद रखिएगा। स्वराज पार्टी का मोतीलाल नेहरू थे, मोतीलाल नेहरू ही किए थे, याद रखिएगा, है ना, आता है चर्चा। आगे चलेंगे, और पढ़ाया भी जो कि आगे था, ठीक है, याद रखेंगे। तो संविधान के मतलब भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? बी आर अंबेडकर को, ठीक है, बी आर अंबेडकर को माना जाता है भाई। संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? बी आर अंबेडकर को। आगे चलिएगा, भारतीय संविधान सभा में कुल कितने महिलाएं थी? तो पंद्रह महिला थी, याद रखिएगा। भारतीय संविधान सभा जब बना था उसमें पंद्रह महिलाएं साथ थी, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया? तो याद रखिएगा हैदराबाद ने नहीं लिया था। हैदराबाद उस समय अपना सोचा कि नया बनाऊंगा, ठीक है, तो याद रखिएगा हैदराबाद को मिलाने वाले वल्लभ भाई पटेल का भूमिका ज़्यादा आता है, याद रखिएगा। बहुत अलग अलग इतिहास है, है ना। तो लेकिन याद रखिएगा जो हैदराबाद जो था वो संविधान सभा के जो रियासत था।